हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel exam Guru tips and tricks में। तो GK GS current affairs topic है और हम बात करें, ये हम कवर कर रहे हैं यूपीएसआई एग्जाम को टारगेट करके, यूपीएसआई एग्जाम को टारगेट करके 2019 के लिए। इसमें हम जीके जीएस करंट अफेयर्स हर वीडियो में आपको तीन टॉपिक मिलेंगे, तीन से चार टॉपिक मिलेंगे, जिसमें आज की जो टॉपिक है विटामिन है और यहाँ पे दूसरा जो टॉपिक है वो ट्रिकी जीके, ट्रिकी जीके हम सीखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट। साथ में अप्रैल, ये चौथा वीडियो, इसलिए अप्रैल माह के प्रमुख दिवसों के बारे में, अप्रैल माह के प्रमुख दिवस के बारे में ये बारह वीडियो तक चलेगा, दिसंबर तक, जब तक आपका कंप्लीट नहीं होता। उसके बाद जैसे ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद आपको नया कुछ ऐड कर दिया जाएगा स्टैटिक जीके से, और ये आपका बायोलॉजी का पार्ट हो गया, ये ट्रिकी से जीके का पार्ट हो गया। तो बहुत मज़ा आने वाला आपको यहाँ पे सीखने में। और पिछले तीन वीडियो जो जिन्होंने अभी तक नहीं देखे तो जाके देख सकते हैं, और अभी भी अगर जो अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल का आइकन भी दबा दो, जिससे सारे वीडियोज़ के जो अपडेट्स हैं या नोटिफिकेशन है आपको टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलो शुरू करते हैं आज का सेशन। विटामिन से शुरू करते हैं। तो विटामिन से नाम आता तो सबसे पहले विटामिन की खोज किसने की थी, तो ध्यान रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फंक ने की थी। कब की थी? 1911 में। फंक ने विटामिन की खोज की थी 1911 में। नेक्स्ट बात करें विटामिन की बात करें तो दो प्रकार से विटामिन को हम डिफाइन कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन आता है कौन से विटामिन ऐसे हैं जो फैट सॉल्यूबल है यानी कि वसा में घुलनशील है, या फिर कौन से विटामिन ऐसे हैं जो जल में घुलनशील है। तो इसके लिए ट्रिक आप याद रखिएगा, आप याद रखिएगा वसा में घुलनशील जो है वो कीड़ा है और जल में जो घुलनशील है वो आपके बीसी है, ठीक है। तो कीड़ा अगर जो आप याद रखेंगे तो आपका बीसी अपने आप याद हो जाएगा। कैसे? मान लीजिए विटामिन आपके कौन कौन से हैं, ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और के है। A B C D E K vitamin है। तो इनमें से कौन से जल में घुलनशील है और कौन से जल में अघुलनशील है। अगर जो जल में अघुलनशील है यानी कि वो फैट सोलूबल यानी कि वसा में घुलनशील है, ठीक। तो अगर जो हम देखें, मैंने आपको बताया कीड़ा याद रखिएगा, कीड़ा आप अगर जो किसी कीड़े को मान लीजिए कोई कीड़ा है, आ, कुछ भी कहे, मक्खी है, आप मक्खी को उठाइए और एक गिलास जल लीजिए, आप मक्खी को जल में डाल दीजिए। आप मक्खी को जैसे ही जल में डालेंगे मक्खी क्या होगी, फटाक से ऊपर आ जाएगी। मक्खी उसमें मिलेगी नहीं, मक्खी जल में मिलेगी नहीं, वो फटाक से ऊपर ऊपर आ जाएगी। मक्खी क्या है, मक्खी कीड़ा है। कीड़ा को किस प्रकार से लिखोगे, के ई डी ए, कीड़ा है। आपने कीड़ा लिखा और कीड़े को पानी में डाला और पानी में से मक्खी फटाक से ऊपर आ गया, कीड़ा ऊपर आ गया। यानी कि जो कीड़ा आपने पानी में डाला वो जल में घुला नहीं घुला। तो यानी कि vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये क्या है, यहाँ पे क्या निकल गया, ए है, विटामिन ई है, विटामिन डी है और विटामिन यहाँ पे के है। ये चारों क्या है आपके जल में घुलनशील है, जल में नहीं घुलते, तो ये क्या हो गया, वसा में घुलनशील, वसा में घुलनशील। बचा कौन सा, बीसी, तो बीसी क्या हो गया, जल में घुलनशील। तो ये याद हो गया होगा। तो जल में घुलनशील बीसी और जल में अघुलनशील कीड़ा, ठीक है। और ये जो जल में अघुलनशील, अगर जो पूछता है वसा में घुलनशील, तो वसा में कौन कौन से घुलनशील है, के ई डी ए, इसको ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
विटामिन ए का रासायनिक नाम, तो विटामिन ए की बात करें तो यहाँ से कई प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो विटामिन ए की बात करें, रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। कमी से कौन कौन से रोग होते हैं? एक तो रतौंधी होता है, एक जीरोप्थैल्मिया होता है। विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, एक तो जीरोप्थैल्मिया होता है और रेटिनॉल होता है इसका रासायनिक नाम। और एक क्वेश्चन कभी कभी पूछ लेता है विटामिन ए की सबसे अच्छा स्रोत कौन सा, तो ध्यान रखिए गाजर जो है विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत है। मछलीकृत तेल भी खाते हैं कुछ लोग और गाजर भी सबसे अच्छा स्रोत है इसका। आगे बात करें एंटी इन्फेक्शन विटामिन किसको बोलते हैं, तो ध्यान रखें विटामिन ए को ही हमको क्या बोलते हैं, एंटी इन्फेक्शन विटामिन बोलते हैं। किसको? विटामिन ए को ही हम एंटी इन्फेक्शन विटामिन बोलते हैं। अब आते हैं बी, विटामिन बी की में, तो विटामिन बी में आप आएंगे तो विटामिन बी में तो विटामिन बी वन से लेके ये बी बारह तक होता है, बी बारह तक। लेकिन आपके जो इंपॉर्टेंट है उसको मैं बता देता हूँ। अगर जो डायरेक्ट विटामिन बी की कमी से पूछता कौन सा रोग होता है, ध्यान रखिएगा बेरी बेरी होता है। विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी होता है। विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमिन होता है और ये जो बी है वो बी वन होता है, एक्चुअली एक्चुअली ये बी बी वन ही होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बी वन का रासायनिक नाम थायमिन हो गया, बेरी बेरी होता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद एक क्वेश्चन आता है कोबाल्ट किस में पाया जाता है, तो याद रखिए विटामिन बी बारह, बी बारह में क्या पाया जाता है, कोबाल्ट। और बी बारह का रासायनिक नाम है साइनोकोबालामिन, साइनोकोबालामिन। और स्पेशल बात आपके लिए ये है कि आज के वीडियो में जो मैंने ट्रिक वाला जीके बताया है उसमें विटामिन के रासायनिक नाम याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बताई है जिससे आपको कभी भी जो विटामिन के रासायनिक नाम होते हैं वो भूलेगा नहीं, तो याद रखिएगा। तो विटामिन बी बारह किसमें किसमें पाया जाता है, कोबाल्ट में पाया जाता है, ठीक है। आगे चले, एनीमिया रोग किससे होता है, तो विटामिन बी बारह जो कोबाल्ट पाया जाता है, ध्यान रखिएगा वही है आपका विटामिन बी बारह की कमी से होता है, एनीमिया रोग होता है। और इसमें तीन प्रकार के होते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। कभी हम जब विटामिन पढ़ेंगे तो इसको अच्छे से डिफाइन करेंगे, अभी थोड़ी अभी छोड़िए, जो इंपॉर्टेंट है उसको करते हैं। रक्त का थक्का बनने में सहायक इंपॉर्टेंट विटामिन है विटामिन के। क्या है? विटामिन के। विटामिन सी का रासायनिक नाम की बात करें तो इसमें है एस्कॉर्बिक एसिड। अभी मैं विटामिन बी सी ऐसे ही बता सकता हूँ डायरेक्ट आपके, ध्यान रखिएगा। वीडियो देखने से फ़ायदा ये होता है कि आपके कई क्वेश्चन क्लियर हो जाते हैं, जैसे एक क्वेश्चन आया उससे दो तीन क्वेश्चन निकल के आ जाता है, उसको भी हम कर लेते हैं। तो अभी हम ट्रिक के माध्यम से देख लेंगे, इसके लिए आप परेशान मत होइए कि आपको विटामिन के रासायनिक नाम याद नहीं हो रहा है तो वो याद हो जाएगा। तो विटामिन सी की कमी से रोग होने वाला कौन सा, स्कर्वी, स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी से। ब्यूटी विटामिन किसको बोलते हैं, विटामिन ई को हम ब्यूटी विटामिन बोलते हैं। विटामिन डी का रासायनिक नाम की बात करें तो कैल्सीफेरॉल, कैल्सीफेरॉल रासायनिक नाम है और इसकी कमी से एक रोग होता है रिकेटस, ध्यान रखिएगा रिकेटस होता है जिसको जो अक्सर बच्चों में होता है, ठीक है। और इसका सबसे अच्छा स्रोत है सनलाइट, डायरेक्ट सूर्य का प्रकाश, विटामिन डी का सबसे अच्छा सोर्स है सूर्य का प्रकाश। नेक्स्ट बात करें, बच्चों में सूखा रोग होता है विटामिन डी की कमी के कारण, जिसको रिकेटस बोलते हैं। और विटामिन ई का जो रासायनिक नाम है वो क्या है, टोकोफेरॉल। और विटामिन बी बारह का मैंने बोला था क्या है, साइनोकोबालामिन। विटामिन सी का मैंने क्या बोला था, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। विटामिन ए का रेटिनॉल, विटामिन बी का थायमिन। आगे चलते हैं, अब ट्रिक की बात करें तो वायुमंडल की परतों का नाम की बात करें तो वायुमंडल हमारा ये कुछ इस प्रकार है, उसके ऊपर परतें हैं और इन परतों को जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। परतों से प्रश्न पूछे जाते हैं, ज्योग्राफी का भाग है। तो वायुमंडल के परतों का नाम कैसे याद करेंगे, तो हम देखेंगे यहाँ पे वायुमंडल का जो ये क्षोभ मंडल सबसे निचला परत होता है, उसके ऊपर समताप मंडल होता है। जो हमारी मौसमी घटनाएं होती हैं जैसे जलवायु परिवर्तन या फिर बादल गरजना या बारिश होना, ये सब क्षोभ मंडल के अंतर्गत होती हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है। समताप मंडल की बात करें तो यहाँ पे तापमान जो होता है वो समान रहता है। इसमें जो भी हमारी फ्लाइट या फिर हवाई जहाज़ उड़ते हैं वो समताप मंडल में ही उड़ते हैं। उसके ऊपर ओजोन मंडल होता है, उसके ऊपर आयन मंडल होता है, उस सबसे बाहर जो होता है वो बाह्य मंडल होता है। तो ये कुछ इस प्रकार से क्रम होगा। जैसे ये आपकी पृथ्वी के है, उसके ऊपर आप आएंगे क्षोभ मंडल होगा, तो आ, उसके ऊपर आएंगे आपका समताप मंडल होगा, उसके ऊपर आएंगे ओजोन मंडल होगा, उसके ऊपर आएंगे आयन मंडल, उसके ऊपर बाह्य मंडल। ये कुछ किलोमीटर में फैले होते हैं, जीरो से सोलह किलोमीटर, इससे से ये किलोमीटर, ये ये यहाँ डिस्टेंस में फैले होते हैं। लेकिन अभी हमको क्रम याद रखना है, ठीक है। तो छोड़ा सबको वो आया बाहर, ये ट्रिक याद रखिएगा, छोड़ा सबको वो आया बाहर। तो छोड़ा से हो गया क्षोभ मंडल, सबको से हो गया समताप मंडल, वो से हो गया ओजोन मंडल, आया से हो गया आपका आयन मंडल, बाहर से हो गया बाह्य मंडल। तो ये क्रम आप याद रखिएगा, ठीक है। सबसे बाहरी परत बाह्य मंडल है, इसको ध्यान रखिएगा। समताप मंडल की बात करें तो इसमें आपके हवाई जहाज उड़ाए जाते हैं, ठीक है। क्षोभ मंडल में सारे मौसमी घटनाएं होती हैं, इसको ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं। अभी एक ट्रिक मैंने बोला था वो इसमें ऐड नहीं किया, बता रहा हूँ, तो आप ट्रिक लिख लीजिए, इसमें ऐड नहीं है, आप लिखिएगा रथ एक टाफी। और आपको किस किस विटामिन के नाम निकालने हैं, रासायनिक नाम, तो आपको निकालने हैं, बता रहा हूँ रुकिए, A B C D E K, इतने विटामिन के रासायनिक नाम। कैसे, रथ एक टॉफी याद रखेंगे तो र से आपका ए का हो गया रेटिनॉल, रेटिनॉल, थ से हो गया बी का थायमिन, ए से हो गया सी का एस्कॉर्बिक एसिड, डी से हो गया क यानी कि कैल्सीफेरॉल, टा से हो गया आपका ई का यानी कि टोकोफेरॉल, और फ से हो गया के का यानी कि यहाँ पे हो गया फिलोक्विनोन, फिलोक्विनोन, फिलोक्विनोन। विटामिन के महत्वपूर्ण है, क्यों? क्योंकि ये रक्त का थक्का जगाने में, जमाने में सहायक होता है। तो इस प्रकार से आप याद कर सकते हैं, ट्रिक है रत एक टॉफी। अब आते हैं अप्रैल माह के प्रमुख दिवसों के बारे में जान लेते हैं। जैसा कि मैंने बताया था हर वीडियो में आपका हर महीने का प्रमुख दिवसों को कवर करेंगे। वीडियो छोटा होगा लेकिन जो नॉलेज आपको मिलेगी बहुत इंपॉर्टेंट मिलेगी। ट्रिक की बात करें तो स्वास्थ्य भीम नानक को विरासत में पृथ्वी पर मिले। स्वास्थ्य भीम नानक को विरासत में पृथ्वी पर मिले। इससे आप डेट नहीं याद कर सकते, लेकिन आप क्रम याद कर सकते हैं कि अप्रैल में कौन कौन से क्रम में चीज़ें होती हैं। तो आपने देखा स्वास्थ्य भीम नानक को विरासत में पृथ्वी पर मिले, तो आज सात अप्रैल को हो गया स्वास्थ्य दिवस, विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल को, चौदह अप्रैल को भीमराव अंबेडकर दिवस, पंद्रह अप्रैल को गुरु नानक जयंती, अठारह अप्रैल को विश्व विरासत दिवस, बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस और पच्चीस अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस। इसको कोई ट्रिक नहीं लगा के आप याद करिए तभी ठीक रहेगा। आप अगर जो ट्रिक अच्छी बनती है तो ठीक है, नहीं तो आप खुद से इसको कहीं ना कहीं से रिलेट करिए, कहीं ना कहीं से जोड़िए, ठीक है। तो ये प्रमुख दिवस याद करने में इंपॉर्टेंट हो जाता है। किसी का जन्मदिन है तो उससे जोड़िए, ठीक है, इधर उधर करके जोड़िए, अपने आप याद हो जाएगा। तो विश्व स्वास्थ्य दिवस सात अप्रैल, चौदह अप्रैल को भीमराव अंबेडकर दिवस, पंद्रह अप्रैल को गुरु नानक जयंती, अठारह अप्रैल को विश्व विरासत दिवस, बाईस को पृथ्वी दिवस, पच्चीस को विश्व मलेरिया दिवस। यहाँ पे इतने क्वेश्चन सारे थे जो अभी आज का टॉपिक में इंपॉर्टेंट थे वो मैंने करा दिए। आशा आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, मज़ा आया होगा देखने में। तो फिर से मैं बोलूँगा वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।